Those hipsters, I wanna dance.
I said, don't stop, don't stop, don't stop talking to me. Stop, don't stop, don't stop giving me.
Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं जो दिखाने वाली हूँ वो है बट butter paper हम घर पे कैसे बनाएं, वो भी पुराने किताब जो पेपर कॉपी पड़ी हुई रहती है या फिर बच्चों की जो कॉपीज़ रह जाती है साल के पुराने, तो उस कॉपी के पेज को हम यूज़ करके बनाएंगे butter paper बहुत ही आसानी से। तो इसके लिए मैंने पेपर ले लिया था और ले लिया है यहाँ पे रिफाइंड ऑयल और एक ब्रश ले लिया है जिसके हेल्प से मैं पेपर पे अच्छी तरह से बट जो ऑयल है उसको लगा लूँगी। पेपर को पलट पलट के फिर दूसरी साइड पे भी हम ऑयल लगा लेंगे। इसी तरह पलट पलट के हम एकदम मतलब पेपर में एकदम अच्छे से ऑयल लगा लेंगे ताकि पेपर जो है हमारा ऑयल को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। तो देखिए इस तरह से करना है। तो जिस जगह पे भी गैप रह जाए तो आप उधर अच्छे से ब्रश से ऑयल कर दें, ठीक है। जैसे मैं कर रही हूँ बस वैसे ही आप स्टेप को फॉलो करें और वैसे ही करें। बहुत ही आसान है, इसमें कुछ भी नहीं है। तो आपने तो देख ही लिया। अभी नेक्स्ट मैं दिखाती हूँ इसको क्या करना है। ये पेपर हमारा हो गया है रेडी। देखिए ऑयल हम अच्छी तरह से मैंने लगा दिया है। सॉरी इसमें दो पेज था तो इसीलिए टाइम लग रहा था, तभी मैं सोच रही थी कि हो क्या रहा है। तो चलिए ये हो गया है हमारा रेडी। तो अभी दिखाती हूँ जो एक इसके ऊपर मैंने इसका जो ऑयल है बहुत ज़्यादा है तो इसको सोखने के लिए मैंने एक सूखा पेपर ले लिया है जिसके हेल्प से मैं अभी ऑयल को थोड़ा कम कर दूंगी पेपर का। तो ये देखिए इस तरह से दोनों हाथ से प्रेशर दे के रब करके ऑयल को हम सूखे हुए पेपर पे सोक कर रहे हैं, सॉरी सोक कर रहे हैं। ये देखिए इतना अच्छे से हमारा पेपर का जो ऑयल है वो सोक हो रहा है। और दूसरी साइड का भी हमें अच्छे से इसी तरह से कर लेना है पेपर को पलट के। ये देखिए जिस तरह से मैंने किया। तो इसके बाद एक सूखी हुई पेपर, दूसरा सूखी हुई पेपर लेके उसको बटर, उसके ऊपर butter paper को रख के रोल करके इसी तरह से हम रख देंगे। और हमें जब ज़रूरत पड़ेगा तो हम butter paper को निकाल के यूज़ करेंगे अपने कामों पे, ठीक है। तो फिर मैंने वो जो एक बड़ा वाला पेपर था उसको भी मैं दिखा रही हूँ कि उसको भी सेम इसी तरह से करना है जिस तरह से पुरानी कॉपी का पेज लेके हमने butter paper बनाया है, सेम उसी तरह से अब आपका जो फ्रेश पेपर रहता है उसको भी हम इसी तरह से बना के रख लेंगे। तो जब भी हमारा ज़रूरत होगा तो हम इसको निकाल के यूज़ करेंगे। ये देखिए मैं दिखाती हूँ मेरा butter paper कैसा बना। ये देखिए परफेक्ट बना है हमारा butter paper, बहुत ही अच्छा बना है और इससे मैं काम करके भी दिखाऊंगी। तो चलिए मिलते हैं, बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।